दोस्तों जय श्री कृष्ण, मैं Om yadav आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं छपरा जिले स्थित मांझी थाना अंतर्गत मुबारकपुर गांव की। इस गांव की आप सभी लोगों से इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि कल इस गांव से एक वीडियो वायरल होती है। इस वायरल वीडियो के अंदर करीब 1500 राजपूत जाति के लोग नजर आते हैं और वहां के यानी कि मुबारकपुर गांव के मुखिया पति विजय यादव के घर और उनके मुर्गी फार्म को जला के राख कर देते हैं। हालात अब यहां पर यह है कि पुलिस प्रशासन ने पूरे मुबारकपुर गांव को एक छावनी के रूप में तब्दील कर दिया है और इंटरनेट सेवाएं पूरी तरह से बंद कर दी गई हैं और पूरे प्रदेश के अंदर, खास तौर पर छपरा जिले के अंदर और खास तौर पर मुबारकपुर गांव के अंदर इस लड़ाई ने यादव वर्सेस राजपूत का रूप ले लिया है। सोशल मीडिया के ऊपर यादवों और राजपूतों में एक प्रकार की जंग छिड़ चुकी है। इतना ही नहीं, इन राजपूत जाति के लोगों ने एक महिला को घेर लिया, जिसके बाद उस महिला की हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई। ऐसा बताया जा रहा है कि वो सारे के सारे ज्यादातर उसमें से राजपूत करनी सेना के लोग थे जिन्होंने इस घटना को अंजाम देने का काम किया है। अब आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि आखिर इस प्रकार की घटना घटित क्यों हुई, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, सिलसिलेवार तरीके से एक एक करके इस घटना की पूरी जानकारी मैं आप सभी लोगों को देने वाला हूं और आप लोग खुद तय कीजिए कि आखिर इसमें सही कौन है और गलत कौन है। दोस्तों इस घटना से पहले कुछ दिनों पूर्व भी इसी मुबारकपुर गांव से एक और वीडियो वायरल हुई थी और इस वायरल वीडियो के केंद्र बिंदु एक बार फिर से विजय यादव और उनका मुर्गी फार्म था। उस वायरल वीडियो के अंदर कुछ लोग नजर आ रहे थे जो तीन युवकों को बेरहमी से पीट रहे थे। दरअसल यह बताया जा रहा है कि जो लोग पीट रहे थे वो विजय यादव के समर्थक थे, यादव जाति के लोग थे और जिन तीन युवकों को पीटा जा रहा था वो राजपूत जाति के लोग थे, जिसमें से एक युवक की वहीं पर ऑन द स्पॉट मृत्यु हो गई और एक युवक को अस्पताल लेकर जाया गया जहां पर वेंटिलेटर को वेंटिलेटर पर उसने दम तोड़ दिया। और जैसे ही ये वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई थी, जितने भी राजपूत जाति के वीडियो क्रिएटर्स हैं या जितने भी राजपूत जाति के सोशल मीडिया के ऊपर Facebook पेज हैं या फिर जितने भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं राजपूत जाति से आने वाले, उन सभी लोगों ने इस घटना के बारे में अपनी वीडियो के अंदर बात की। खास तौर पर स्क्रीन के ऊपर आप ये शख्स देख रहे होंगे, इसका नाम है ranadeepusingh। ये createrbabua के नाम से एक सोशल मीडिया के ऊपर Facebook पेज चलाता है और इसने एक वीडियो बनाई थी जिसका शीर्षक इसने कुछ इस प्रकार लिखा था, आहिर विधायक आहिर मंत्री। यानी कि इसने अपनी पूरी वीडियो के अंदर इस पूरी घटना का दोष यादवों के ऊपर मढ़ने का काम किया था।
जाति का नाम लेकर इसने इस घटना को पूरी तरह से जातीय रंग देने की कोशिश की थी। इसने अपनी वीडियो के अंदर यह बताया कि विजय यादव और वहां पर जितने भी यादव जाति के लोग हैं उनके ऊपर वहां के जो विधायक हैं वो यादव जाति से आते हैं, मंत्री हैं वो यादव जाति से आते हैं और बिहार के अंदर सरकार Tejasvi yadav की है, इसीलिए इन तमाम लोगों के शह पर वहां पर तीन राजपूत युवकों की हत्या कर दी गई। और इसी के वीडियो के बाद जितने भी राजपूत जाति के लोग हैं, चाहे वो करनी सेना के लोग हों, वे सभी के सभी उस गांव के अंदर पहुंचे, कानून को अपने हाथ में लिया, विजय यादव के घर को फूंका, उसके मुर्गी फार्म में आग लगा दी। इसने अपनी वीडियो के अंदर करनी सेना का आह्वान किया था, राजपूत जाति के लोगों का आह्वान किया था और उसके इसी आह्वान के बाद इतने लोग विजय यादव के घर पे पहुंचे और उन्होंने कानून को अपने हाथ में लेने का काम किया। इस राणा दीपू सिंह ने अपनी वीडियो के अंदर पूरा का पूरा दोष यादवों के ऊपर मढ़ने का प्रयास किया और बिना जांच के, बिना इन्वेस्टिगेशन के इसने सारा आरोप यादव जाति के ऊपर लगा दिया और इस पूरी घटना को यादव वर्सेस राजपूत कर दिया, जो अब एक जातीय हिंसा का रूप ले चुकी है। जितने भी सोशल मीडिया पर राजपूत जाति के पेजेस चल रहे हैं या इन्फ्लुएंसर हैं Twitter वगैरह पे, वे सभी के सभी लोग यादव जाति को गंदी गंदी और भद्दी भद्दी गालियां देने का काम कर रहे हैं। लेकिन चाहे राणा दीपू सिंह हो या जितने भी सोशल मीडिया पर राजपूत जाति के इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन सभी लोगों ने आप सभी लोगों को इस घटना की पूरी जानकारी नहीं दी है। इस घटना के दो पक्ष हैं, एक पक्ष राजपूत जाति के लोगों का है, दूसरा पक्ष यादव जाति के लोगों का है। मैं दोनों पक्षों को आप सभी लोगों के सामने निष्पक्षता से रखने का प्रयास करूंगा। आप सभी लोग तय कीजिएगा कि आखिर कौन सही है और कौन गलत है। तो राजपूत जाति के लोगों का यह कहना है कि वो तीनों युवक अपनी बाइक से अपने खेत में पानी पटाने जा रहे थे। पानी पटाने के बाद वो मुर्गी फार्म जाते हैं मुर्गा खरीदने के लिए, जिसके बाद वो पार्टी वगैरह करना चाहते थे। लेकिन विजय यादव के समर्थकों ने उन्हें पकड़ लिया और उनकी पीट पीट कर हत्या कर दी गई। ये पक्ष राजपूत जाति के लोगों का है। मैं आप सभी लोगों से चाहूंगा कि आप अपने बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल कीजिए। क्या आप लोगों ने ऐसी घटना कभी सुनी है? फर्ज कीजिए कि आप किसी मुर्गी फार्म के मालिक हैं और आपकी मुर्गी फार्म के पास और आपकी मुर्गी फार्म पे कुछ राजपूत जाति के युवक आते हैं, सिर्फ इस बात के लिए क्या आप उनकी हत्या कर सकते हैं? यह सोचकर ही अपने आप में कितना ज्यादा हास्यास्पद लगता है। आखिर कौन इस कहानी के ऊपर यकीन करेगा? लेकिन यही कहानी राजपूत जाति के लोगों के द्वारा बताई जा रही है। वहीं दूसरा पक्ष यादव जाति के लोगों का है, या ये कहूं कि विजय यादव के समर्थकों का है।
उनका यह कहना है कि ये तीनों युवक विजय यादव के ऊपर हमला करने आ रहे थे और इसलिए उन तीनों युवकों को उनके समर्थकों ने पकड़ लिया, जिसके बाद भीड़ ने उनकी पिटाई कर दी और इस पिटाई के चलते उसमें से एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई। हालांकि मैं इस वीडियो के माध्यम से कहना चाहता हूं कि जो भी विजय यादव के समर्थकों ने किया ये सरासर गलत किया। उनको भी बिल्कुल भी अधिकार नहीं था कानून को अपने हाथ में लेने का। अगर वो तीनों राजपूत युवक विजय यादव के ऊपर हमला करने भी आ रहे थे और उनको पकड़ लिया गया था तो पुलिस के हवाले कर देना चाहिए था, बजाय इसके कि वो उसकी वहीं पर हत्या कर देते। लेकिन आप लोगों के दिमाग में यह भी प्रश्न आ रहा होगा कि वो तीनों राजपूत युवक विजय यादव के ऊपर हमला करने क्यों आ रहे थे। तो दोस्तों, ये पूरा मामला राजनीतिक है। राजनीतिक रंजिश से प्रेरित होकर ये तीनों राजपूत युवक विजय यादव के ऊपर हमला करने आ रहे थे। दरअसल पिछले साल भी इसी प्रकार से राजपूत जाति के कुछ युवकों ने विजय यादव को निशाना बनाने का प्रयास किया था, लेकिन किस्मत थी विजय यादव की कि वो बाल बाल बच गए थे, लेकिन उस घटना में उनके पिता की मौके पर ही मौत हो गई थी। और दोबारा से एक बार फिर से विजय यादव पर जब ये निशाना बनाने आए तो इनकी बदकिस्मती थी कि तीनों पकड़े गए और जिसमें इसमें से एक की मौके पर ही मौत हो गई। आप लोग यादव जाति के ऊपर या फिर मेरे ऊपर यकीन मत कीजिए, मैं चाहता हूं कि आप ये वीडियो क्लिप देखिए।
छपरा के मांझी मुबारकपुर गांव में मुखिया प्रतिनिधि पर अपराधियों ने फायरिंग की है, जिसमें मुखिया प्रतिनिधि विजय यादव बाल बाल बच गए। हालांकि फायरिंग करने वाले तीन बदमाशों को लोगों ने पकड़ लिया और उसकी जमकर धुनाई कर दी। लोगों ने पीट पीट कर तीनों को अधमरा कर दिया। तीनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां एक की मौत हो गई, बाकी दोनों को।
तो दोस्तों, ये वीडियो क्लिप न्यूज़ 18 की है, जो ना कि राजपूतों का है और ना ही यादवों का है। इस वीडियो के अंदर साफ साफ न्यूज़ रिपोर्टर ये बता रहा है कि तीन बदमाश बाइक पर सवार थे जो विजय यादव के ऊपर हमला करने आ रहे थे, जिसके बाद उनको पकड़ लिया गया, जिसके बाद उनकी पिटाई की गई, लेकिन बदकिस्मती से मौके पर ही उनकी मृत्यु हो गई। ये बात कोई भी राजपूत जाति का क्रिएटर नहीं बता रहा है, कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर राजपूत जाति का आप सभी लोगों को नहीं बता रहा है। सिर्फ यही बताने का प्रयास किया जा रहा है कि विजय यादव के समर्थकों के द्वारा इन तीन राजपूत युवकों की हत्या कर दी गई। अरे ये भी तो बताओ कि वो तीन राजपूत युवक करने क्या जा रहे थे। अगर आपके ऊपर कोई हमला करने आएगा तो ऑन द स्पॉट आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी? जाहिर सी बात है, यदि आपके हाथ में आ जाएगा तो आप उसकी पिटाई ही करेंगे, कोई भी यही काम करेगा। और यहां पर भी विजय यादव के समर्थकों ने यही काम किया। लेकिन जिस प्रकार से राजपूत जाति के क्रिएटर्स के द्वारा इस पूरी घटना को यादव वर्सेस राजपूत किया गया, इसके वजह से पूरे बिहार के अंदर हालात गंभीर बने हुए हैं। पूरे एरिया को छावनी के रूप में तब्दील कर दिया गया है और ये पूरी की पूरी लड़ाई दो जातियों के बीच में सिमट कर रह गई है। इस पूरी घटना के ऊपर पप्पू यादव ने भी ट्वीट किया, उनका ट्वीट आप देख सकते हैं। अब आप लोग स्वयं तय कीजिए कि इसमें सही कौन है और गलत कौन है। इस पूरी घटना के ऊपर हमारी नज़र बनी हुई है। कोई भी अपडेट होती है तो आप सभी लोगों को वीडियो के माध्यम से मैं देने का काम जरूर करूंगा। बाकी यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और Facebook, Instagram, Twitter के ऊपर हमारा पेज है, आप उसको जाकर फॉलो भी कर सकते हैं। मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।